अभी तक क्या आपने हमारी टैली की पिछली क्लास में सीखा लेजर क्या होता है, टैली में लेजर कैसे बनाते हैं और लेजर बनाते समय अंडर ग्रुप देने के बाद और भी जितने भी फीचर्स होते हैं सभी का यूज हम टैली में कैसे करते हैं। आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं Accounting Voucher. Accounting Voucher क्या होता है और Accounting Voucher कितने टाइप के होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक कंपनी के अंदर या फिर बिजनेस में जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, जितने भी लेन देन होते हैं, सबकी एंट्री हमें टैली के अंदर Accounting Voucher में करना पड़ता है, जिसमें हमें ये दिखाना पड़ता है कितने का परचेज किया गया, कितने का सेल किया गया, कितना Payment कंपनी में रिसीव हुआ है और कितना कंपनी से Payment किया गया है। ये सभी एंट्री हम Accounting Voucher में करते हैं। मान लीजिए फ्रेंड्स, टैली के अंदर Accounting Voucher में सिर्फ एक ही वाउचर है, आपको सिर्फ मानना है, और उसके अंदर हमने परचेज की एंट्री, सेल्स की एंट्री, Payment की एंट्री, Payment Receipt की एंट्री, सभी एंट्री हमने एक ही वाउचर में कर दिया और हमें ये देखना है किस पार्टी से कितना कितना Payment रिसीव हुआ है। तो उस वाले वाउचर में जाने के बाद फिर हमें ये देखना पड़ेगा कि Payment किस किस से कितना कितना रिसीव हुआ है, पूरा हमें फाइंड करना पड़ेगा। जहाँ पे परचेज की भी एंट्री है, सेल्स की भी है, Payment Receipt की भी है और Payment की भी है, तो कहाँ पर किससे कितना Payment रिसीव हुआ है हमें वहाँ पर ढूंढना पड़ेगा। इसीलिए फ्रेंड्स, टैली में Accounting Voucher के अंदर अलग अलग वाउचर दिए हुए हैं। Payment का वाउचर अलग है, Payment Receipt का वाउचर अलग है, परचेज करना का वाउचर अलग है और सेल करने का वाउचर अलग है। तो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर सभी वाउचर के बारे में बताऊंगा, कौन कौन से वाउचर होते हैं और किस वाउचर में कौन कौन सी एंट्री होती है। आप देख रहे हैं Technical Computer Classes. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें, ताकि इसी तरीके की और भी नई नई वीडियो जैसी मैं अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का टॉपिक है।
ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं Accounting Voucher, जिसमें एक बिजनेस के अंदर जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, किसको डेबिट करना है और किसे क्रेडिट करना है, Accounting Voucher सीखने के बाद आसानी से समझ में आ जाता है। जैसा कि आप जानते हैं फ्रेंड्स, अकाउंटिंग क्या होता है, तो आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले सीखेंगे वाउचर। वाउचर क्या होता है? Voucher is the written documentary evidence of day to day activities of the business. यहाँ पर वाउचर का जो काम होता है, एक बिजनेस में या फिर किसी भी कंपनी में डे टू डे एक्टिविटीज, सुबह से शाम तक जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं सभी ट्रांजैक्शन को रिटर्न में रिकॉर्ड किया जाता है। और वाउचर से हमें ये पता चलता है एक कंपनी के अंदर जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, जितने भी लेन देन होते हैं, तो किससे कितना परचेज किया गया, कितना सेल किया गया, किससे कितना Payment रिसीव किया गया और किसको कितना Payment दिया गया। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है it means it is the primary of books of account.
वाउचर अकाउंटिंग का प्राइमरी बुक है, जिसमें यहाँ पे दिया हुआ है in which the business transaction are recorded in a systematic order. एक वाउचर में बिजनेस के अंदर जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं सभी को सिस्टम के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड किया जाता है। तो आपने देखा फ्रेंड्स वाउचर क्या होता है। इसके बाद सीखेंगे different type of voucher. Voucher के डिफरेंट टाइप्स है। यहाँ पर वाउचर नौ टाइप्स के होते हैं। पहला वाउचर है Contra voucher, जिसकी शॉर्टकट की होती है एफ फोर। जब हम टैली के अंदर Accounting Voucher में काम करेंगे और हमें Contra voucher में काम करना होगा तो Accounting Voucher में जाने के बाद कीबोर्ड से प्रेस करेंगे एफ फोर। इसी तरीके से यहाँ पर और भी वाउचर दिए हुए हैं। दूसरा है Payment वाउचर, जिसकी शॉर्टकट की होती है एफ फाइव। तीसरा है Receipt voucher, जिसकी शॉर्टकट की होती है एफ सिक्स। इसी तरीके से यहाँ पर और भी वाउचर दिए हुए हैं। तो आज हम सबसे पहले सीखेंगे Contra voucher. Contra voucher क्या होता है? Contra voucher, इस वाले वाउचर में सिर्फ बैंक से रिलेटेड एंट्री होती है। यहाँ पे दिया हुआ है the transaction completely related to the bank should be recorded under contra voucher. यहाँ पर बैंक से रिलेटेड एक कंपनी में या फिर बिजनेस में जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं सभी ट्रांजैक्शन को Contra voucher में रिकॉर्ड किया जाता है। यहाँ पर एग्जाम्पल में दिया हुआ है कैश डिपॉजिट इनटू बैंक। अगर कैश बैंक में जमा करते हैं तो ये जो एंट्री होगी Contra voucher में। इसी तरीके से कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक, अगर बैंक से पैसा विड्रॉ करते हैं तो इसकी भी एंट्री Contra voucher में होती है। इसके बाद दिया है Payment वाउचर। एक कंपनी के अंदर किसी भी पार्टी को जो Payment करते हैं उसकी सभी एंट्री Payment वाउचर में होती है। यहाँ पे दिया हुआ है any payment made by business to the outside से इन टर्म्स ऑफ कैश और चेक शुड बी रिकॉर्डेड। यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स, कभी भी किसी को कैश में या फिर चेक से Payment करते हैं तो सभी Payment की एंट्री Payment वाउचर में होती है। यहाँ पे एग्जांपल में दिया हुआ है सैलरी पेड बाय कैश। किसी को भी सैलरी अगर कैश में Payment करते हैं तो उसकी एंट्री Payment वाउचर में होती है। इसी तरीके से रेंट पेड बाय चेक, अगर चेक से कोई भी Payment करते हैं तो यहाँ पर रेंट पे किया गया है। बिजनेस में या फिर कंपनी में किसी को भी चेक से Payment करते हैं तो इसकी भी एंट्री जो होती है Payment वाउचर में होती है। आपको सिर्फ इतना याद रखना है फ्रेंड्स, कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन है जिसमें किसी को Payment किया जा रहा है चेक से या फिर कैश में, तो उसकी जो एंट्री होती है Payment वाउचर में होती है। इसके बाद दिया है Receipt voucher. इस वाले वाउचर में जब कंपनी के अंदर या फिर बिजनेस में किसी से भी पैसा रिसीव होता है तो पैसा रिसीव होने पर इसकी जो एंट्री होती है Receipt voucher में होती है। यहाँ पे दिया हुआ है in this voucher any receipt made by business from the outside से इन टर्म्स ऑफ कैश और चेक शुड बी रिकॉर्डेड।
एक बिजनेस के अंदर बाहर से किसी से भी पैसा रिसीव होता है या फिर कोई भी कंपनी को Payment करता है तो उसकी जो एंट्री होती है, चाहे वो कैश से Payment करे या फिर चेक से, तो उन सभी ट्रांजैक्शन की एंट्री receipt voucher में होती है। या फिर हम ये कह सकते हैं फ्रेंड्स, कभी भी पैसा कंपनी को रिसीव होता है बाहर से तो उसकी जो एंट्री होती है उसकी होती है receipt voucher में। यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया हुआ है डिस्काउंट रिसीव बाय कैश। जब कंपनी में डिस्काउंट रिसीव होता है कैश में तो उसकी जो एंट्री होती है receipt voucher में। या फिर कमीशन रिसीव बाय चेक, अगर कंपनी को कमीशन रिसीव होता है चेक से तो इसकी जो एंट्री होती है ये भी होती है receipt voucher में। इसके बाद दिया है जनरल वाउचर। देखिए फ्रेंड्स, जनरल वाउचर के अंदर जब भी कोई बिजनेस के अंदर कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन होता है जिसमें कैश या चेक नहीं आता है तो उसकी जो एंट्री होती है जनरल वाउचर में होती है। यहाँ पे दिया हुआ है all the non monetary transaction should be recorded under general voucher. For example में डिप्रिसिएशन और मशीनरी, मशीनरी पर खर्च होने हैं, सैलरी आउटस्टैंडिंग, सैलरी अभी देना बाकी रह गया है। अगर इस टाइप के कोई भी ट्रांजैक्शन होते हैं बिजनेस के अंदर तो इन सभी की एंट्री जनरल वाउचर में होती है। इसके बाद दिया है sales voucher. एक कंपनी के अंदर जब भी गुड्स सेल करते हैं, चाहे किसी पार्टी को उधार में सेल करें या फिर कैश में, तो उसकी जो एंट्री होती है sales voucher में होती है। यहाँ पे दिया हुआ है all the credit sale and cash sales of goods should be recorded. कभी भी गुड्स उधार में सेल करें या फिर कैश में सेल करें तो उसकी जो एंट्री होती है sales voucher में होती है। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, किसी भी कंपनी में जिस चीज़ का बिजनेस किया जाता है उसी को बोलते हैं गुड्स। तो कभी भी उधार में सेल करें या फिर कैश में सेल करें तो उसकी जो एंट्री होती है sales voucher में होती है। यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया हुआ है गुड्स सोल्ड बाय कैश, यहाँ पर गुड्स सेल किया गया है कैश में, तो जो इसकी जो एंट्री होगी sales voucher में। इसी तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है goods sold on credit to mister Anoop. यहाँ पर एक पार्टी है मिस्टर अनूप जिसको गुड्स सेल किया गया है उधार में, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑन क्रेडिट। तो कभी भी गुड्स कैश में सेल करें या फिर उधार में सेल करें तो उसकी जो एंट्री होती है sales voucher में होती है। इसी तरीके से एक होता है हमारा purchase voucher. Sales voucher का जस्ट ऑपोजिट है, वो था हमारा सेल्स के लिए और यह है परचेज के लिए। यहाँ पे दिया हुआ है all the credit purchase and cash purchase of goods should be recorded. कभी भी कंपनी के अंदर गुड्स उधार में परचेज करें या फिर कैश में परचेज करें तो उसकी जो एंट्री होती है purchase voucher में होती है। और यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया हुआ है परचेज गुड्स बाय कैश, कभी भी गुड्स कैश में परचेज करते हैं तो उसकी जो एंट्री होती है purchase voucher में। इसी तरीके से purchase goods on credit from mister Ankit, यहाँ पर मिस्टर अंकित से गुड्स परचेज किया गया है उधार में, तो इस वाले ट्रांजैक्शन की भी एंट्री purchase voucher में होगी। आपको सिर्फ इतना याद रखना है फ्रेंड्स, कभी भी गुड्स चाहे उधार में परचेज करें या फिर कैश में परचेज करें, उसकी जो एंट्री होती है purchase voucher में होती है। इसके बाद दिया है credit note. जब किसी कस्टमर को गुड्स सेल करते हैं और वो किसी कारण से, चाहे वो एक सामान वापस करे या फिर सारा ही वापस करे, तो उसकी जो एंट्री होती है क्रेडिट नोट वाउचर में होती है। यहाँ पे दिया हुआ है the goods return from customer for any inferior quality should be recorded. कभी भी कस्टमर से सेल करने के बाद जब सामान वापस आता है तो उसकी जो एंट्री करते हैं क्रेडिट नोट वाउचर में करते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया हुआ है the goods return from mister Anil. यहाँ पर मिस्टर अनिल से गुड्स वापस आया है, यानी कि इसको पहले सेल किया गया होगा और सेल करने के बाद किसी प्रॉब्लम की वजह से मिस्टर अनिल ने सामान वापस कर दिया कंपनी को, तो कभी भी गुड्स सेल करने के बाद कंपनी में वापस आता है तो उस वाले ट्रांजैक्शन की एंट्री क्रेडिट नोट वाउचर में होती है। इसी तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है डेबिट नोट। जब किसी सप्लायर से गुड्स परचेज करने के बाद किसी प्रॉब्लम से चाहे एक सामान वापस करें या फिर सारा ही वापस करें तो उसकी जो एंट्री होती है डेबिट नोट वाउचर में। यहाँ पे दिया हुआ है the goods return to supplier for any inferior quality should be recorded. यहाँ पर सप्लायर से माल परचेज करने के बाद जब उसको गुड्स वापस किया जाता है तो उसकी जो एंट्री होती है डेबिट नोट वाउचर में। यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया हुआ है the goods return to mister Ankit. यहाँ पर मिस्टर अंकित एक सप्लायर है जिससे पहले सामान परचेज किया गया था और यहाँ पे इसे वापस किया जा रहा है, तो इस वाले ट्रांजैक्शन की एंट्री डेबिट नोट वाउचर में होगी। और इसके बाद लास्ट वाउचर है Memorandum Voucher. देखिए फ्रेंड्स, एक बिजनेस के अंदर जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं तो ट्रांजैक्शन को देखने के बाद जब उसे Accounting Voucher में एंट्री करते हैं और आपको ये क्लियर है कि ये जो ट्रांजैक्शन है ये किसी भी वाउचर में नहीं जाएगा, ना Payment में, ना Receipt में, ना परचेज में, ना सेल में, ना फिर जनरल वाउचर में, तो उस वाले ट्रांजैक्शन की एंट्री हम Memorandum Voucher में करते हैं। और बाद में अगर ये क्लियर हो जाए कि ये जो ट्रांजैक्शन है ये कौन से वाउचर में जाएगा, फिर हम उसे Memorandum Voucher से हटा करके जिस वाउचर में एंट्री करना है उसमें हम एंट्री कर देते हैं। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है all the doubtful transaction should be recorded under this voucher. कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन जिसमें आपको ये डाउट होता है कि वो किसी भी वाउचर में नहीं जाएगा तो उसकी जो एंट्री करेंगे हम Memorandum Voucher में, और बाद में ये क्लियर हो जाता है कि इस वाले ट्रांजैक्शन की एंट्री कौन से वाउचर में होगी, तो दोबारा से Memorandum Voucher में उसे हटा करके हम उसे उसी वाउचर में एंट्री कर देते हैं।
और यहाँ पर एग्जाम्पल में दिया हुआ है ऑल मिस हैपनिंग एंट्रीज। तो आपने देखा फ्रेंड्स Accounting Voucher क्या होता है और Accounting Voucher कितने टाइप के होते हैं। आगे की नेक्स्ट वीडियो में टैली की प्रैक्टिकल क्लास में सीखेंगे एक बिजनेस के अंदर जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं सभी ट्रांजैक्शन की एंट्री टैली में Accounting Voucher के अंदर जितने भी वाउचर होते हैं सभी का यूज हम कैसे करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी ऐसा ऑप्शन जो समझ में नहीं आता है आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें ताकि मैं आपके लिए इसी तरीके की और भी नई नई वीडियो जैसे ही अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक्स।